मैंने बिना किसी उम्मीद के, बिना कोई एक्सपेक्टेशंस के मैंने ये मूवी देखनी स्टार्ट की। मैंने इंस्टाग्राम पे इंस्टाग्राम पे कोई रील या शायद मैंने यूट्यूब पे कोई एक शॉर्ट वीडियो मैंने देखी थी इस मूवी के बारे में, वहां से इंटरेस्ट जगा इस मूवी को देखने का, तो मुझे लगा कि यार ये मूवी देखनी चाहिए। तो आज के हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Premalu मूवी के बारे में। तकरीबन जो इसकी लेंथ है वो ढाई घंटे के आसपास है। और बोलोगे यार इतनी ज्यादा लेंथ, ये कहीं ज्यादा है, कहीं बोर ना कर दे। खैर बात करेंगे कहीं ज्यादा है या कम है, क्या मतलब जस्टिफाई करती है या नहीं करती है लेंथ, इसके बारे में हम बहुत अच्छे से चर्चा करने वाले हैं। इस मूवी को डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया। खैर अभी भाग मत जाना ये इतनी ही वीडियो देखकर बंद करके, भाई साहब उसमें मेरा ही नुकसान हो जाता है। पहले कंप्लीट वीडियो कर जाना, फायदा करवा दो यार थोड़ा बहुत। खैर ये मूवी जो है वो इसकी ओरिजिनल लैंग्वेज मलयालम है और ये जो मलयालम के अंदर, मलयालम लैंग्वेज की बात कर रहा हूँ, इसके अंदर ये छठी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है और फोर्थ मूवी 2024 की मलयालम लैंग्वेज के अंदर कमाई करने वाली बन गई है। मतलब मलयालम लैंग्वेज की ही मैंने बात करी है, कहीं सोचो कि यार पूरे भारत की ही मूवी की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मलयालम की बात कर रहा हूँ। अब इस मूवी की कहानी पर आ जाते हैं। इस मूवी की कहानी मतलब ऐसे समझो कि यार आप इसको रियल लाइफ से रिलेट कर पाओगे। आप, मैं या फिर भारत के जो लड़के हैं, मतलब जो एडल्ट जो हैं, वो कॉलेज लाइफ में अपने क्रश पे, मतलब होता है ना कि यार अपने क्रश को प्रपोज करूं, प्रपोज कर रहे हैं कि भाई वो हाँ करेगी नहीं करेगी, उनको कितना रिजेक्शन मिलता है। ज्यादातर वो उनकी कहते हैं कि प्यार जो वो अधूरा ही रह जाता है, ऐसा हमने सुना है और देखा भी है। सेम कहानी इस मूवी के अंदर हमें देखने को मिलती है। सचिन नाम का एक लड़का होता है, वो कॉलेज लाइफ में जिसको ये पसंद करता है उसको प्रपोज करता है, बट फट्टू बहुत होता है, बहुत लेट हो चुका होता है, उसको ना ही मिलती है। और अब ये कॉलेज से बाहर जाता है और काम ढूंढता है, उसको काम मिलता है क्या, इंजीनियरिंग बच्चा होता है, मतलब इंजीनियरिंग स्टूडेंट होता है, तो इसको क्या ही मिलेगा। <laughs> बहुत एक ऐसी चीज इन्होंने दिखाई है कि यार डेफिनेटली आप इसको करो, सोचोगे कि यार ये तो हमने देखा है यार, ये तो हमारी लाइफ में सामने चीजें होती हैं, इतनी अच्छे से आप इसको रिलेट कर पाओगे, जो मुझे बहुत बढ़िया बात लगी। अब ये जब बाहर काम ढूंढने जाता है तो इसको एक और लड़की मिलती है, लव एट फर्स्ट साइट हो जाता है बंदे को। भाई साहब जो लड़कों को होता है कि भाई कोई सुंदर लड़की दिखी, इसको लव एट फर्स्ट साइट होना ही होना है, पहली नजर में प्यार होना है। अब इस इंसान को पहली नजर में तो प्यार हो जाता है इस रेनू नाम की लड़की से, तो क्या ये अपने दिल की बात इसको बता पाएगा टाइम रहते, और मतलब क्या इसको इम्प्रेस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। देखो मलयालम जो मूवीज होती हैं इनकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि ये रियलिस्टिक बहुत ज़्यादा होती हैं, आप इस पे रियल लाइफ से रिलेट कर पाओगे। इसमें कोई इतना नहीं है कोई दिखावा, जैसे आपने Bollywood Movies के अंदर देखा है शो ऑफ करने वाली चीजें होती हैं। अब सचिन नाम, सचिन जो एक लड़का है, इसको देखोगे बहुत सिंपल सा लड़का है, मतलब कोई बॉडी शोडी हीरो टाइप का नहीं जैसे बॉलीवुड में दिखाया गया कोई इसके सिक्स एप्स हैं, एट एप्स हैं, भाई लड़की को एकदम से इंप्रेस कर देगा अपनी बॉडी से, वो वाली बात नहीं है। इसके अंदर सचिन अपनी हरकतों से या जो वो बिहेवियर होता है उससे लड़की को इंप्रेस कर पाता है नहीं कर, वो चीजें हमें देखने को मिलती है, जो बहुत अच्छी बात है। मलयालम लैंग्वेज के अंदर जो भी Movies आती हैं, आप कोई भी मूवी आप उठा के देखेंगे इनकी बहुत एक रियल लाइफ से इंस्पायर या फिर कहेंगे कि रियल रियलिस्टिक लाइफ उसके अंदर दिखाई जाती है, जो आप इसको बहुत अच्छे से पसंद करोगे, या फिर ये बात मैं बार बार बोल चुका हूं। और इस मूवी की एक और बात जो मुझे अच्छी लगी, मेरे पर्सपेक्टिव से बात करूं कि इसमें जो Love स्टोरी या फिर इसमें Romance दिखाया गया है वो इतना कोई रोने धोने वाला नहीं दिखाया है, जैसे हम देखते हैं कि इसको देखकर यार आंखों में आंसू आ जाएंगे, वो वाली बात नहीं है। इसमें ह्यूमर एक बहुत अच्छे से डाला गया है, मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आया। मतलब एक लड़का एक लड़की को जैसे प्रपोज कर रहा है या लड़की लड़के को जिस ढंग से मना कर रही है, वो बहुत ज्यादा फनी है, आप उसको देखकर काफी ज्यादा एंजॉय करने वाले हो। और जब ये मूवी रिलीज हुई थी उस वक्त जो Movies क्रिटिक्स हैं या फिल्म क्रिटिक्स कह लो, उनकी इस मूवी को लेकर भाई साहब जो परफॉर्मेंस है, स्क्रिप्ट है, साउंड ट्रैक है, डायरेक्शन है, ह्यूमर है, इन सब की बहुत ज्यादा प्रशंसा की गई थी। मूवी के काफी सारे सीन ऐसे हैं जिनको आप बार बार देखने का मन करेगा। डेफिनेटली मैंने भी <laughs> काफी सारे सीन इसको बार बार करके देखा है। यारी दोस्ती, देखिए फर्स्ट हाफ जो वो यारी दोस्ती, एक लड़का जब अपने घर से निकलकर जॉब के लिए जाता है तो उसके सामने जो रहने का, अपने दोस्त के साथ रहने का जो एक एक्सपीरियंस है वो भी इसमें दिखाया गया है, वो बहुत ज्यादा फनी है, ह्यूमर बहुत अच्छे से इसके अंदर है। फिर उसके बाद जो सेकंड हाफ है वो थोड़ा Romance की तरफ झुका हुआ है, प्यार की तरफ झुका हुआ है, लेकिन बावजूद उसके ह्यूमर की कोई कमी नहीं है, वो भी बहुत बढ़िया है। मतलब शुरू से लेकर आखिर तक आप इस मूवी के साथ बंधे रहोगे, इंटरेस्ट इतना ज्यादा रहेगा कि जो मैंने कहा ना ढाई घंटे इस मूवी की जो लेंथ है, आपको पता ही नहीं चलेगा वो ढाई घंटे कब बीत गए। मुझे यार सच में जब इस मूवी को मैं देखने बैठा था, इतना ज्यादा इंटरेस्ट मेरा इस मूवी के अंदर बन गया था कि पलक झपकाए बगैर इस मूवी को देख रहा था मैं, यार अब ये लड़का इसमें क्या डायलॉग बोल देगा, क्या बोलने वाला है, उसका क्या बिहेवियर होने वाला है, क्या सीन आने वाला है, वो एक क्यूरियोसिटी रह जाती है। बहुत अच्छे से इस मूवी को, इसकी स्क्रिप्ट, इसकी परफॉर्मेंस बहुत लाजवाब है। मैं कहूंगा कि यार आप डेफिनेटली आप इस मूवी को देखिए, अपने यार दोस्तों के साथ देखोगे तो बहुत ज्यादा मजा आएगा, वो और ज्यादा फन कर देंगे आप इस, जब इस मूवी को देख रहे होगे। आप अगर शादीशुदा हो तो डेफिनेटली अपनी वाइफ के साथ इस मूवी को देखिए, मतलब एक आप इसको रिलेट कर पाओगे अपने कॉलेज लाइफ से, कहीं ना कहीं वो यादें आपकी फिर से ताजा हो जाएंगी। और एक जो मूवी है ये, आप इसको जब देखोगे ना तो एक फील करोगे कि यार एकदम ताजा फ्रेश फील करने वाले हो। ऐसा नहीं है कि मूवी खत्म होने के बाद आपके सर में दर्द हो रहा हो या फिर ऐसी फीलिंग हो रही है यार ये क्या बकवास सी चीज देख ली, वो वाली फीलिंग नहीं होगी। एकदम तरोताजा एक entertainment के तौर पे बनाई हुई ये मूवी आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है। देखो मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 8.5 आउट ऑफ 10। हिंदी के अंदर अवेलेबल है और हिंदी देखो यार बहुत अच्छे से मैं कह सकता हूं कि इन्होंने डब की है, कोई फालतू का रेफरेंस तो मुझे कहीं दिखा नहीं, बहुत बढ़िया है। यारी दोस्ती के ऊपर थोड़ा बहुत जो इसमें प्रकाश, थोड़ा बहुत क्या अच्छा खासा प्रकाश जो है, लाइट जो है वो डाली गई है। और जहां तक मैंने पढ़ा है इस मूवी का अगला पार्ट यानी इसका सेकंड पार्ट के ऊपर भी काम चल रहा है। वो नहीं पता कि यही जो मूवी है इसकी कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा या फिर कोई अलग से मूवी लाई जाएगी, एक अलग नई कहानी होगी। खैर वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों ने मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो जाकर देखो यार, ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ये आ गई है, बहुत अच्छे से आप इसको एंजॉय करोगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।